दुनिया भर में एआई टेक्निक आने के बाद अब आप किसी भी वीडियो पर भरोसा नहीं कर सकते, खासकर जब इंटरनेट पर ऐसे ऐसे ऐप मौजूद हों जो आपके अर्थ को अनर्थ में बदल सकते हैं। हाल ही में छत्तीसगढ़ के रायपुर दक्षिण विधानसभा उपचुनाव में भी कुछ ऐसा हुआ। यहां भाजपा प्रत्याशी एक मौलाना को किस करते हुए नजर आ रहे हैं। कांग्रेस ने इस वीडियो को जारी करते हुए भाजपा को दोगला बताया तो भाजपा के नेता इस वीडियो को फेक बताते हुए थाने में शिकायत दर्ज कराने पहुंच गए। हालांकि भाजपा प्रत्याशी का ये वीडियो असली है या फिर फेक, इस बारे में Fourth Eye News कोई दावा नहीं कर सकता, लेकिन हम आपको कुछ ऐप के बारे में जरूर बताने जा रहे हैं जो इंटरनेट पर मौजूद हैं और आप इनका सब्सक्रिप्शन लेकर कुछ इसी तरह के वीडियो बना सकते हैं, जिसमें आप दो फोटो को अपलोड करेंगे, फिर उन फोटो को आप हग और किस करते हुए आपस में दिखा सकते हैं। यही नहीं, इसके बाद आप इस वीडियो को डाउनलोड करके सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी जारी कर सकते हैं। वैसे आपको बता दें कि इंटरनेट जितना आपकी जिंदगी आसान कर रहा है, उतना ही आपको ये परेशानी में भी डाल सकता है। लिहाजा किसी भी तरह के आपत्तिजनक फोटो वीडियो की सत्यता को जांचे परखे बिना इस पर भरोसा न करें और न ही अपनी ओर से इस तरह के किसी फोटो वीडियो को शेयर करें, क्योंकि इंटरनेट पर जल्दबाजी में उठाया गया कोई भी कदम आपको बड़ी मुसीबत में भी डाल सकता है।